हेलो स्टूडेंट्स तो हम ज्ञान सागर का सातवां पाठ स्कूल की छुट्टियाँ पढ़ रहे थे। तो पिछले वीडियो में अब तक जो हमने पढ़ा, पहले उसे दोहरा लेते हैं, फिर हम आगे बढ़ते हैं। तो देखिए, हमने अभी तक पढ़ा कि स्वामीनाथन अभी दो सप्ताह परीक्षाओं के लिए रह गए थे। तो स्वामीनाथन कभी माँ के पीछे तो कभी दादी के साथ बातें करते नज़र आता। तो पिताजी का मिजाज उसे कुछ ठीक नहीं लग रहा था उस समय और पिताजी बात बात पर उसे डांट रहे थे और ये कह रहे थे कि परीक्षाएँ इंतज़ार नहीं करेंगी, माँ, दादी ये सब इंतज़ार कर सकते हैं तो बातें बाद में हो जाएँगी। और पिताजी ने साथ में उसे ये भी कहा कि देखो, यदि तुम नहीं पढ़ोगे तो तुम्हारे सहपाठी आगे निकल जाएँगे और पिछले दर्जे के या पिछली कक्षा के बच्चे तुम्हारे सहपाठी बन जाएँगे। अब उसे बड़ी डराने वाली बात पिताजी ने कह दी तो वो झटपट परीक्षा की तैयारी करने में जुट गया। और चलिए इसमें से प्रश्न कर लेते हैं कि परीक्षाओं के लिए अभी तक कितना समय बचा था जब स्वामीनाथन को पता लगा कि पिताजी का मिजाज ठीक नहीं है। तो दो सप्ताह रहे थे। और स्वामीनाथन के मित्रों के नाम बताइए। तो स्वामीनाथन के मित्रों के नाम हैं मटर, मणि और राजम। अच्छा पिताजी ने कौन सी डराने वाली बात स्वामीनाथन को कही थी और क्यों कही थी उन्होंने ये बात? तो पिताजी ने स्वामीनाथन को ये कहा था कि मान लो कि तुम्हारे सहपाठी अगले क्लास में, अगली कक्षा में चले जाते हैं और पिछली कक्षा के बच्चे तुम्हारे सहपाठी बन जाते हैं तो तो ये उसको बहुत डराने वाली बात पिताजी ने कह दी। तो वो झटपट परीक्षा की तैयारी में लग गया। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। अब आ, अच्छा स्वामीनाथन ने कौन से सवालों के लिए आधा घंटा लगाया था? दशमलव के सवालों के लिए उन्होंने आधा घंटा लगाया था।
चलिए, अब चलते हैं। मतलब परीक्षाएँ अभी तैयारी कर रहा था, परीक्षाएँ शुरू हो गई, ऐसा ये सीन चल रहा है इसमें, ठीक है, दृश्य चल रहा है। तो परीक्षाएँ शुरू हो चुकी और अब आखिरी परीक्षा है तो परीक्षा का अंतिम दिन है, ठीक है। तो अब क्या हो रहा है देखिए, एक तरफ़ सूखे होंठ, सूखा गला, स्याही से रंगी उंगलियाँ और थकान। क्यों? क्योंकि इतने दिनों से पढ़ते पढ़ते बच्चे थक भी तो जाते हैं, परीक्षा की तैयारी करते थक जाते हैं, फिर रोज़ इतना लिखना पड़ता है है ना? तो एक तरफ़ सूखे होंठ, सूखा गला, स्याही से रंगी उंगलियाँ और थकान, और दूसरी तरफ़ परीक्षा समाप्त होने की खुशी के साथ स्वामीनाथन अंतिम दिन परीक्षा भवन से बाहर निकला। अब देखिए, चाहे जितने मर्ज़ी हम थके हों, लेकिन ये पता हो कि आज हमारी आखिरी परीक्षा है और उसके बाद आराम ही आराम है, परीक्षा ख़त्म, तो वो सारी थकान भी भूल जाते हैं, वो सारी थकान भूल जाते हैं। तो अब अंतिम परीक्षा वाले दिन जब परीक्षा समाप्त होने की खुशी से स्वामीनाथन अंतिम दिन परीक्षा भवन से जब बाहर निकला, परीक्षा भवन यानी कि आपके एग्जामिनेशन हॉल से जब वो बाहर निकला, तो स्वामीनाथन को अचानक लगा कि उसे इतनी जल्दी बाहर नहीं आना चाहिए था, क्योंकि देखिए वो सबसे पहले बाहर आया है, कोई भी नहीं है देखो, और सब बच्चे ये देखो बैठे हुए अंदर परीक्षा दे रहे हैं। ये सबसे पहला कैंडिडेट है जो बाहर आ गया है, सबसे पहला छात्र है जो बाहर आ गया है। बाकी देखो यहाँ भी बैठे हुए ना, यहाँ पे वो चौकीदार सा बैठा हुआ है बाहर और अंदर परीक्षा हो रही है, यहाँ भी परीक्षा हो रही है, है ना। स्वामीनाथन को जब वो परीक्षा भवन से ये बाहर आ गया तब उसको लग रहा है कि मुझे बाहर नहीं आना चाहिए था। देखो सोच विचार कर रहे हैं ना परीक्षा के बारे में, है ना, यहाँ दिया हुआ इस तरह से। अब लेकिन वह हॉल में और कैसे रुक सकता था, और वो यही सोच रहा है कि मैंने रुक के करना क्या था हॉल में। तमिल का पेपर पाँच बजे तक चलने वाला था। तो पेपर किसका था अंतिम? तमिल का। ये भी याद रखना है, कौन सा पेपर था अंतिम परीक्षा, कौन कौन सी थी? तमिल का पेपर था, तमिल की। उसने आखिरी सवाल की आखिरी पंक्ति साढ़े चार बजे तक लिख ली थी। ठीक है, वो अपने दिमाग में सोच रहा है कि जब मैंने आखिरी सवाल की आखिरी पंक्ति, लास्ट पंक्ति साढ़े चार बजे तक लिख ली थी, पेपर पाँच बजे ख़त्म होना था, तो आधा घंटा पहले बेचारा फ्री हो गया।
छह प्रश्नों में से पहला प्रश्न उसने संतोषजनक रूप से दिया था, किया था। ठीक है, छह प्रश्न आए थे। छह प्रश्नों में से पहला प्रश्न उसने संतोषजनक रूप से किया था मतलब सेटिस्फैक्ट्री था, ठीक था। दूसरे के बारे में उसे संदेह था मतलब डाउट था, ठीक है, दूसरे के बारे में उसको डाउट था। तीसरा उसका ठीक था और चौथे के बारे में उसे साफ पता था कि वह गलत है, लेकिन उसे सही उत्तर का भी पता न था। भाई सही उत्तर भी तो नहीं आता था उसको। छठा उत्तर सबसे अच्छा था। इसका उत्तर देने में उसे एक मिनट लगा था। उसने ये सवाल साढ़े चार बजने में दो मिनट पहले पढ़ा, साढ़े चार बजने में दो मिनट पहले पढ़ा, यानी कि साढ़े चार, फोर थर्टी हुआ तो उसने फोर ट्वेंटी एट पे वो पढ़ा। एक मिनट बाद उसने उत्तर लिखना शुरू किया और ठीक साढ़े चार बजे ख़त्म कर दिया। ठीक है, दो मिनट पहले तो एक मिनट में उसने पढ़ा और एक मिनट में उसने उत्तर लिख के ख़त्म कर दिया। अब प्रश्न क्या था, देखिए सबसे मज़ेदार प्रश्न था छठा प्रश्न, जिसको उसने एक मिनट लगाया। ब्राह्मण और शेर की कहानी से क्या शिक्षा मिलती है, ये प्रश्न था। तो कहानी भी ज़रूर होगी ना, आपको भी तो कहानी दी होती है, जैसे गद्य आते हैं तो इससे हमें क्या शिक्षा मिलती है। तो देखिए कहानी क्या थी, प्रश्न था ब्राह्मण और शेर की कहानी से क्या शिक्षा मिलती है। तो शिक्षा बतानी है ना, या वैल्यू बतानी है। एक ब्राह्मण तालाब के किनारे से गुजर रहा था, ये कहानी है। दूसरे किनारे से एक शेर ने उसे आवाज़ लगाई और उसे सोने की चूड़ी देने की बात कही। ब्राह्मण ने पहले तो चूड़ी लेने से मना कर दिया, किंतु जब शेर ने अपने को भोला भाला और सच्चा बताया तो ब्राह्मण पानी में चलकर उसके पास आ गया। इससे पहले कि वह चूड़ी लेने के लिए हाथ बढ़ाता, वह शेर के पेट में पहुँच गया। अब इससे क्या शिक्षा मिलती है, देखो क्या शिक्षा मिल रही है। देखिए ये स्वामीनाथन है, सोच रहा है, देखो ये शेर है, ब्राह्मण है, है ना, और ये सोने की चूड़ी दिखा रहा है। ब्राह्मण नदी पार कर पानी में चलकर उसके पास जा रहा है चूड़ी लेने के लिए, और चूड़ी मिलने से पहले वो शेर के पेट में पहुँच जाता है। तो अब इससे तो देखो क्या शिक्षा मिलती है, आप स्वयं बताइए कि क्या शिक्षा मिलती है। अब ये लालच बुरी बला है, ये होना चाहिए ना कि लालच नहीं करना चाहिए।
तो स्वामीनाथन ने कभी सोचा ही नहीं था कि इस कहानी में कोई शिक्षा है। देखो कितना बुद्धू है, जब पढ़ते नहीं है ना ठीक से तो ऐसे ही प्रश्नों के हल करते हैं। कभी सोचा ही नहीं था कि इस कहानी में कोई शिक्षा है। वो कह रहा है इसमें क्या शिक्षा है? लेकिन अब उसे लगा कि उसमें शिक्षा होनी चाहिए, क्योंकि प्रश्न पत्र में कहा गया है। तो अब उसे इसलिए लगा क्योंकि अब अगर ये प्रश्न पूछा है तो कुछ ना कुछ तो शिक्षा होगी। तो देखिए उसने क्या निर्णय लिया। उसे यह निर्णय करने में एक मिनट लगा कि कहानी की शिक्षा यह है कि जब शेर सोने की चूड़ी दे तो हमें नहीं लेनी चाहिए। बताओ, ये कोई शिक्षा है कि शेर सोने की चूड़ी दे तो हमें नहीं लेनी चाहिए, या सोने की चूड़ी का प्यार आदमी की जान ले लेता है? उसने दूसरे जवाब में अधिक शिक्षा देखी। इसने दो जवाब सोचे ना ये, और उसमें से ये दूसरा जवाब ये था कि सोने की चूड़ी का प्यार आदमी की जान ले लेता है। तो उसने दूसरे जवाब में अधिक शिक्षा देखी और उसे लिख दिया। लिखने के बाद उसने हॉल की बड़ी दीवार घड़ी की ओर देखा, ठीक है, वॉल क्लॉक जो लगी थी उसकी तरफ देखा कि कितना टाइम हो गया। तो आधा घंटा और। वह आधा घंटा यहाँ क्या करेगा, सोचने लगा मैंने आधा घंटे क्या करना है। लेकिन सबसे पहले हॉल से निकलते हुए उसे अटपटा सा लगा। अब उसे अजीब भी लग रहा था, पर अब करता भी क्या ना, निकल आया ना हॉल में से। तो दूसरे लड़के भी उसकी तरह जल्दी और सही सही उत्तर क्यों नहीं दे पा रहे। फिर ये नहीं सोच रहा कि उसने क्या गलत किया, बल्कि ये सोच रहा है कि सारे लड़के कैसे मूर्ख हैं कि वो मेरी तरह सही सही उत्तर और जल्दी से क्यों नहीं लिख पा रहे हैं, है ना, अपने दिमाग में सोचे जा रहा है। उसे समय काटना मुश्किल लगा, ठीक है, तो उसे समय काटना मुश्किल लगा, इसलिए वो पहले ही आ गया, आधा घंटा पहले ही आ गया। घंटी बजी, दो दो तीन तीन की टोलियों में लड़के हॉल से निकले। ऐसे ही निकलते ना, आप भी ऐसे निकलते हैं, थोड़े थोड़े करके बच्चे ग्रुप में निकलते हैं, झुंड में, है ना। तो ऐसे लड़के हॉल से निकलने लगे और पिछले तीन घंटों का वातावरण एकाएक मतलब अचानक बदल गया। चारों ओर उत्साहपूर्ण बातचीत का कोलाहल भर गया। कोलाहल शोर। देखो जब परीक्षा चल रही होती है तो कितनी शांति होती है, एकदम शांत एकांत, है ना। और जैसे ही परीक्षा ख़त्म, वो भी अंतिम परीक्षा। वैसे तो रोज़ जो परीक्षा ख़त्म होती है तो भी बच्चे ऐसे ही झुंड में निकलते हैं, फिर एक दूसरे से पेपर डिस्कस करते हैं, यही होता है है ना। एक दूसरे से पूछते हैं आपने क्या लिखा क्या लिखा। तो ये तो अंतिम पेपर था, यहाँ तो इनको अंतिम पेपर की खुशी थी, है ना। और स्वामीनाथन जैसे तो पेपर में कुछ किया या ना किया, परीक्षा में कुछ लिखा या ना लिखा, लेकिन अंतिम परीक्षा है, बस उसकी खुशी उसके चेहरे पर नज़र आ रही थी। तो घंटी बजते ही सारे जब लड़के बाहर निकलने लगे तो वो शांत वातावरण एकदम शोरगुल से भर गया। तो आज हम इतना ही पढ़ेंगे। तो देखिए, इतने से भी, इतने में से भी हमारे कितने प्रश्न बन जाते हैं कि स्वामीनाथन का अंतिम परीक्षा किस की थी? अंतिम परीक्षा किस विषय की थी? एक प्रश्न ये बना। दूसरा कि स्वामीनाथन कितने बजे हॉल से बाहर निकला? और सबसे पहले परीक्षा भवन से निकलने वाला लड़का कौन था? स्वामीनाथन ने छठे प्रश्न का उत्तर क्या लिखा? बने ना कितने सारे प्रश्न। और स्वामीनाथन को सबसे पहले हॉल से निकलते हुए अटपटा क्यों लगा? और वह क्या सोच रहा था दूसरे लड़कों के बारे में? तो देखिए कितने प्रश्न बन गए। तो इन प्रश्नों के बारे में आप सोचेंगे। कल हम जब अगले वीडियो के साथ, अगले वीडियो के साथ जब भी हम मिलेंगे, तब हम इन प्रश्नों को पहले साझा करेंगे, फिर हम आगे बढ़ेंगे। Till then, bye and thank you.